नमस्कार, आप देख रहे हैं Kinni Times. तो नजर डालते हैं दिन भर की बड़ी खबरों पर।
उत्तर प्रदेश के Agra से एक सनसनीखेज घटना सामने आई है। पति से नाराज होकर मायके गई पत्नी नहीं लौटी तो उसके पति ने ससुराल पहुंचकर बम फेंक दिया। देसी बम से किए गए इस हमले में धमाके से मकान की दीवारें दरक गईं। इस घटना में मकान में रखा सामान क्षतिग्रस्त हो गया और दरवाजे उखड़ गए। धमाके की आवाज से आस पड़ोस में हड़कंप मच गया। घटना की सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंच गई। ससुराल पक्ष की ओर से दी गई तहरीर के आधार पर जानलेवा हमले का केस दर्ज किया गया है। जानकारी के मुताबिक थाना एतमादुद्दौला क्षेत्र के रहने वाले रवि सिंह की शादी थाना डौकी के झारपुरा क्षेत्र निवासी लाखन सिंह की पुत्री आशा के साथ हुई थी। रवि से उसकी पत्नी की अनबन चल रही थी। इस वजह से आशा पिछले एक साल से अपने मायके में ही रह रही थी। रवि लगातार अपने ससुराल वालों पर आशा को भेजने का दबाव बना रहा था, लेकिन आशा मायके से वापस नहीं लौटी। जानकारी के मुताबिक रवि अपनी पत्नी को एक बार फिर से वापस बुलाने अपने ससुराल पहुंचा, लेकिन आशा ने साथ आने से मना कर दिया। गुस्से में रवि ने आशा के घर में सुबह चार बजे देसी बम लगाकर उसमें आग लगा दी। धमाके के साथ ही दरवाजे, खिड़की व घर का सामान क्षतिग्रस्त हो गया। थाना डौकी के प्रभारी बहादुर सिंह का कहना है कि रवि का आपराधिक इतिहास है। शादी होने के बाद लाखन सिंह को इसकी जानकारी हुई तो आशा अपने मायके में ही रहने लगी। पिछले एक साल से रवि लगातार आशा को बुलाने के लिए दबाव बनाता रहा। उसने लाखन सिंह को धमकी दी थी कि आशा को भेज दो, नहीं तो घर को बम से उड़ा दूंगा।
तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहिए Kinni Times के साथ। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।